नमस्कार, आप सभी देख रहे हैं द भारत खबर। इन दिनों हौज़ खास में एक Kabrastan को लेकर विवाद चल रहा है, इसीलिए हम हौज़ खास पहुंचे हैं। आपको दिखा रहे हैं ये तमाम जगह जहां पर ये Kabrastan है, जहां पर ये विवाद है, ये तमाम जगह आपने देखी। और जो लोग आरोप लगा रहे हैं, जिस तरीके से बीजेपी के नेता शैलेंद्र मोंटी का लगातार ये आरोप है, इसीलिए हम शैलेंद्र मोंटी के पास पहुंचे हैं ताकि जान सकें आखिर शैलेंद्र मोंटी के इसको लेकर क्या आरोप हैं। फिलहाल हम Delhi के हौज़ खास इलाके में मौजूद हैं। यहाँ पर एक विवाद है जिसको लेकर लगातार जो कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं कि उस तरह की जो चीज़ें हैं वो बढ़ रही हैं और इसी को लेकर हम स्थानीय यहाँ से पार्षद भी रहे हैं शैलेंद्र सिंह मोंटी, उनसे जानेंगे कि आखिर क्या विवाद है, क्योंकि इनका आरोप है कि स्थानीय जो विधायक हैं वो किसी तरीके से इस मामले में इन्वॉल्व हैं और तमाम चीज़ों को आगे बढ़ा रहे हैं। शैलेंद्र सिंह मोंटी क्योंकि साउथ Delhi म्युनिसिपल जो कॉरपोरेशन है उसमें स्टैंडिंग कमेटी के चेयरमैन भी रहे हैं लंबे वक्त तक। शैलेंद्र जी, क्या विवाद है, क्या लगता है कि किस तरीके से चीज़ों को अलग तरह से देखा जा रहा है, क्या आप लोगों का आरोप?
देखिए, हमारा ये मानना है कि हर गांव में एक पुराना Kabrastan है। अभी कुछ महीने पहले लोगों को पता भी नहीं लगा, सोमनाथ भारती जो डीडीए के बोर्ड मेंबर हैं, ये चारों तरफ डीडीए की लैंड है, एक बोर्ड लगाया जाता है नया Kabrastan का, और अचानक 10 तारीख को कुछ लोग आते हैं, वहाँ पर एक बॉडी दफना दी जाती है। तब सारा गांव एकदम चौंक कर उठता है, भाई ये, ये क्या हो रहा है यहाँ पर।
10 सितंबर को आप ठीक है, ठीक है।
10 सितंबर को हमने फ़ोटो खींच के रखी हुई है उसकी। और उसके बाद हम, हमें पता लगता है कि सोमनाथ भारती तुरंत ही डीडीए के कुछ अधिकारियों को लेकर यहाँ उनके एक खास चहेते हैं, जिनका नाम है अपना लियाकत अली, उनके घर में बैठक करते हैं और पता लगता है कि चुपचाप वो उनको एक नया Kabrastan की ज़मीन अलॉट करके, और पीछे से आपने देखा होगा कितना गहरा ये जंगल है, रिजर्व फॉरेस्ट है, हमारी साउथ Delhi की लंग्स हैं ये, ये इसमें उनको रास्ता दिलवाना चाह रहे हैं आर के पुरम तक का। और हमारी सिर्फ डिमांड ये है कि भाई पहले भी ऑर्डर हुए हैं, खुद वक्फ बोर्ड ने 2014 या 15 का लेटर हमारे पास है जिसमें उन्होंने तहसीलदार को कहा है जो पुराना Kabrastan है उसकी डिमार्केशन करी जाए, उसमें एनक्रोचमेंट है, उस एनक्रोचमेंट को हटाया जाए। तो हम तो यही मांग कर रहे हैं जो पुराना Kabrastan है उसके एनक्रोचमेंट हटाकर उसमें दो Kabrastan, हम Kabrastan को कब मना कर रहे हैं, लेकिन नया Kabrastan जंगल में जो ये खोलने की एक चुपचाप साजिश चल रही है, उसके बीच में से रास्ता दिलवाया जा रहा है आर के पुरम को, हम उसका पूरा पूरा विरोध करते हैं। और हमने अपने, हमारे भी डीडीए बोर्ड मेंबर है विजेंद्र गुप्ता जी, उनके माध्यम से हमने अपना पूरा representation with full documental proofs सारा डीडीए की बोर्ड मीटिंग में रखवा दिया है। अब आगे जो भी नतीजा आएगा हम LG को एक रिप्रेजेंटेशन देंगे। हम तो कह रहे हैं भाई लीगल कार्रवाई करो, हम कोई कब्रिस्तान को मना नहीं कर रहे, हम कोई ये मना नहीं कर रहे कि ये एक, एक स्वाभाविक चीज़ है, इसको हम कोई ना नहीं कर रहे। हर गांव में एक पुराना शमशान भूमि भी होती है, कब्रिस्तान भी होता है, तो आप पुराने को तो कब्जा करवा रहे हो और नए की डिमांड कर रहे हो। तो हमारी सिर्फ ये मांग है कि भैया जो पुराना है उसी पे, चाहे वहाँ झुग्गी डल गई है चाहे कोई है, वो वक्फ बोर्ड ने खुद लिखा है उस पर एनक्रोचमेंट हो गई, आप उस एनक्रोचमेंट को हटवाइए और उठा के उसको कब्रिस्तान बनाइए।
बिल्कुल, जिस तरीके से इन्होंने बताया कि नई जो कब्रिस्तान है उसको लेकर ये तमाम चीज़ें हैं। और ठीक मेरे पीछे आप ये देख पा रहे हैं ये रिजर्व फॉरेस्ट है और रिजर्व फॉरेस्ट का इलाका है, डीडीए का इलाका है और डीडीए के इलाके में आप ये देख पा रहे हैं ये कब्रिस्तान का एक जो बोर्ड है आपको दिखाई दे रहा होगा, ये बोर्ड लगाया गया है और कहीं ना कहीं नए कब्रिस्तान की एक बनाने की एक व्यवस्था अपनी तरफ से की जा रही है। इनका ये कहना है कि स्थानीय जो विधायक है सोमनाथ, वो अपने चहेतों के साथ, अपने जो उनके नज़दीकी लोग हैं उनके साथ उस तरीके की कार्रवाई कर रहे हैं। तो आपने, क्योंकि डीडीए जो है ये कहा जा सकता है कि क्योंकि डीडीए सेंटर के अंडर में आता है तो सोमनाथ भारती ये कह सकते हैं कि हम Delhi सरकार में हैं, ऐसे में यदि बीजेपी को कुछ चीज़ें गलत लग रही हैं तो डीडीए का अप्रोच कर, कर उसको रुकवा सकता है।
देखिए, हमने इसमें बिल्कुल ही बहुत ही प्यार से एक अपना रिप्रेजेंटेशन दिया है सारी फ़ोटोज़ के साथ। हमने एक जनता को अवेयर करने के लिए वीडियो डाली है, क्योंकि यहाँ लगभग 20 से पच्चीस हज़ार मॉर्निंग वॉकर्स आते हैं। अभी भी आप दोपहर लगभग 10 बज गए देख रहे हैं, चारों तरफ लोग घूम रहे हैं। हमने अपना एक लीगल रिप्रेजेंटेशन दे दिया है डीडीए बोर्ड मेंबर को, वाइस चेयरमैन डीडीए से अब मिलकर आ गए हैं। अब जो डीडीए करेगी उनको ठीक लगेगा वो करेंगे।
तो पहले जो कब्रिस्तान है, जो जगह अलॉट है कब्रिस्तान की, वो कहाँ पर, क्या उसमें उस तरह की जगह नहीं है कि लोग दफना सकें या उस तरह की चीज़ें हो सकें? क्यों ज़रूरत पड़ रही है कि नया कब्रिस्तान बनाया जाए, वजह क्या?
देखिए, इसमें सोमनाथ भारती के जो चेले हैं, खास चहेते हैं, उन सब ने उसमें कब्जा कर रखा है, इस वजह से वो उस ज़मीन की बात ही नहीं कर रहे हैं। एक पॉलिटिकल माइलेज लेने के लिए, खास समुदाय के वोट लेने के लिए, क्योंकि वो बड़ा ग्रुप है, बड़ा परिवार है, उनको नहीं छेड़ना चाहते, इसलिए जो भी आदमी उस जगह की बात करता है ये लोग उसके पीछे लग जाते हैं, उसके घरों की कंप्लेंट देने लग जाते हैं और फिर कहते हैं हमने इसकी कंप्लेंट दे रखी है इसलिए ये हमारी ज़मीन की बात कर रहे हैं, और असली मुद्दे से भटकाने की कोशिश कर रहे हैं। आज मुद्दा ये है, अगर आपकी वो जो भी एक्स वाई जेड ज़मीन है भाई 50% कब्जा होगी तो बचे 50 को तो कब्जा रोक के उसमें अपना कब्रिस्तान वापस बना दो, नए की क्यों डिमांड कर रहे हैं, ये मुद्दा है हमारा बस।
क्योंकि आप जो है विपक्षी पार्टी हैं तो आम आदमी पार्टी या फिर स्थानीय विधायक ये भी कह सकते हैं कि राजनीति के चलते इस तरह की, क्योंकि विपक्ष जो आरोप लगाता है, तो क्या सिर्फ महज राजनीतिक रूप से इस पहलू को देखा जाए या इसका सामाजिक महत्व है? जिस तरीके से बाकी जो लोग हैं वो लोग क्या आपके पास आते हैं या सिर्फ आप अपनी तरफ से इस मुद्दे को उठा रहे हैं या बाकी लोग भी ये कह रहे हैं कि साहब नहीं, मुद्दा ठीक है, ये जेन्युइन बात है, इस होनी चाहिए?
देखिए, अब ये इकबाल चौहान है, गांव के पुराने बाशिंदे हैं, उसी कब्रिस्तान में केयर टेकर में इनके फादर का भी नाम है। अब ये बात इन्हीं से पूछ लीजिए आप।
इकबाल जी, आप बताएं, जिस तरीके से मोंटी जी ने बताया, क्योंकि आप सीधे तौर पर इस चीज़ से जुड़े हुए हैं, आप केयर टेकर रहे हैं, दिक्कत क्या है, कहाँ?
दिक्कत ये है अभी जो मोंटी जी ने बताया कि जी फिफ्टी परसेंट है उसको तो दो, लेकिन पाँच परसेंट भी नहीं है ना, सौ परसेंट की सौ परसेंट उन्होंने घेर लिए, कुछ सत्तर परसेंट बेच दिए जीपीए पे, सारी जो जेन्युइन
मतलब कब्रिस्तान की जमीन बेच दी आप ये कह रहे हैं
बेच दी, जो कब्रिस्तान की जगह है वो आज भी कब्रें नीचे हैं उसमें, लेकिन बेच दी सब।
और फिर भी बेच दी गई है।
दूसरा जो लैंड मांग रहे हैं वो डीडीए लैंड है, नॉट है कब्रिस्तान की। पीछे कोई डेथ हुई थी उसमें लेके गए थे, डीडीए वालों ने मना कर दिया था ये सत्तर फुट पहला नाला है रहा, इस नाले की बाउंड्री थी, उन्होंने बाउंड्री तोड़ दी काफ़ी पहले, तोड़ के अब दीवार हटा दी, अब अपना बोर्ड लगा दिया सोमनाथ भारती ने, जिसमें कि लियाकत की बाउंड्री के साथ साथ लैंड है ये। और वो चाहते हैं कि किसी भी तरीके से ये रोड बन जाए, ये सीधा जाएगा आर के पुरम, तो नेचुरल है कि ज़मीन की लैंड कीमत बढ़ेगी।
ये जो कब्रिस्तान है जिस पर आप कह रहे हैं कि कब्जा कर लिया गया है या फिर लोगों को बेच दी गई है, कितना पुराना है, कब से ये देख रहे हैं कि आप ये कब्रिस्तान है क्योंकि आपका परिवार केयर टेकर के तौर पर रहा है?
ये सौ साल के करीब हो गए इसको, आज भी फरद में नाम है, आज भी चारों के फरद में नाम है, शेरदीन, मुगल, यूसुफ, मोहम्मद याकूब और यूसुफ, चारों आज भी नाम है उनके।
फरद में नाम।
लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं इनमें दो तीन जो कि आज भी उसको ना खाली करेंगे ना करने देते हैं। जब से सोमनाथ आया है तब से ज़्यादा इसमें लिटिगेशन हो गया है।
तो क्या जोर ज़बरदस्ती मोंटी जी हम ये कह सकते हैं कि सरकार है इसलिए उस चीज़ को लेकर ज़्यादा अपनी तरफ से स्थानीय विधायक हैं, उनके जो चहेते हैं उनको आगे लाकर ये काम किया जा रहा है?
देखिए, सबसे बड़ी बात है कि ये अभी जैसे बात हुई थी कि भाई ये विपक्ष करके मुद्दा उठाया जा रहा है। भाई मैं पाँच साल मुझे काउंसलर से हटे हुए हो गए, ढाई साल एमएलए के चुनाव लड़े हुए हो गए, मैंने एक भी बार कोई ऐसा मुद्दा उठाया है? ये तो दस तारीख को बाहर के लोग आकर बॉडी दफना कर जाते हैं, गांव वाले फ़ोटो खींच कर देते हैं। अब ये देखिए, ये पहले बोर्ड लगा दिया जाता है, ठीक है, ये दिखाई दे रहा है बोर्ड। अगर पुराना कब्रिस्तान है तो आपको आज बोर्ड लगाने की क्या ज़रूरत पड़ी? उसके बाद अचानक लोग आते हैं, ये सफाई करते हुए दिखते हैं। उसके बाद ये लोग आके कभी आपने किसी शमशान भूमि या कहीं भी कब्रिस्तान में जाकर ऐसे पोज बनाकर फ़ोटो खींचते हुए देखें, ये प्रूफ दिए जा रहे हैं। उसके बाद ये हमारे पूरे गांव में घूमकर पूछ लीजिए इनमें से कौन सा एक भी व्यक्ति हमारे गांव का है क्या। तो हमारा तो मुद्दा सिर्फ ये है कि भाई ये क्या साजिश रची जा रही है, और कुछ भी साजिश है तो इसको इसकी जांच होनी चाहिए। और डीडीए जो ठीक लगे, हम तो कोई नहीं अड़े, हम तो जब बॉडी लेकर आए हम तब भी उसके आगे नहीं अड़े, हमने कोई झगड़े का विवाद, हमने तो एक रिप्रेजेंटेशन डीडीए को दिया है, भाई पुराना कब्रिस्तान है आप उसको बहाल करिए, नए कब्रिस्तान की डिमांड, और वो भी चोरी छुपे क्यों की जा रही है, छुपके क्यों जा, पूरे गांव में आप हर गांव वाले को बुलाते हैं भाई ये नई जगह है, आप भी आके बताओ कहाँ नई जगह है, क्या पता गांव वाले खुद ही कह देते हैं भाई यहाँ नहीं यहाँ करिए। लेकिन पुराना कब्रिस्तान क्योंकि इनके चहोतों ने पूरा कब्जा कर लिया, ये उसको नई जगह पे ले जाकर उस मुद्दे को दबाना चाहते हैं। और जब से ये डीडीए बोर्ड मेंबर बने हैं उसके बाद से कभी मेरे घर की शिकायत कर देते हैं ये डीडीए लैंड में, और शिकायत करता कौन है, सिर्फ ये लियाकत वाला परिवार है और कोई बाहर का आदमी शिकायत नहीं करता। मेरी हर कंप्लेंट में यही चार शिकायत करते हैं और शिकायत उसकी करते हैं। ये हमारे वाल्मीकि समाज के प्रधान हैं, इनके घर की शिकायत करते हैं क्योंकि ये डिमांड करते हैं भाई पुराना कब्रिस्तान है उसको बहाल करा जाए, जो उस कब्रिस्तान की बात करते हैं उसी की शिकायत करते हैं।
जो आवाज उठाए उसी की शिकायत
और सोमनाथ भारती आम जनता को पूरा गुमराह कर रहे हैं, अंदर से इनके साथ मिले हुए हैं, क्योंकि चुपचाप अगर डीडीए वालों को इस लियाकत के घर के ले जाके मीटिंग कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं साजिश की बू नजर आ रही है उसमें।
नजर आ रही है। ये देख पा रहे हैं आप ये फोटो, और जिस तरीके से हमने आपको विजुअल में दिखाया था, कदीमी मुस्लिम कब्रिस्तान हौज़ खास गांव, यानी कभी से, कदीमी का मतलब कभी से, ये पुराना जो है कब्रिस्तान एक बताने की कोशिश की जा रही है। जिस तरीके से शैलेंद्र मोंटी जी ने बताया कि ये बोर्ड जो है वो लगवाया गया है और अपनी तरफ से दिखाने की कोशिश की गई है कि पहले वाला जो कब्रिस्तान है वो पुराना नहीं है, यहाँ पर एक नया कब्रिस्तान बना दिया गया है, क्योंकि ये फॉरेस्ट लैंड है, रिजर्व फॉरेस्ट लैंड है और ऐसे में लोग यहाँ पर घूमने के लिए आते हैं, मगर इस तरह का बोर्ड देखकर आप समझ सकते हैं कि कब्रिस्तान में लोग घूमने नहीं जाएंगे।
ये पुराना वक्फ बोर्ड का लेटर है
ये वक्फ बोर्ड का एक लेटर दिखा रहे हैं हमें डीमार्केशन को लेकर। वक्फ बोर्ड के द्वारा तहसीलदार को एक लेटर लिखा गया है जिसमें 2014 का ये लेटर है और जिसमें डिमांड की गई है कि डीमार्केशन की जाए, खसरा नंबर और ये तमाम चीज़।
2014 में, और इसमें साफ लिखा गया है the above said land from remove from encroachment land grabbers and restore the same to public use. ये तो खुल के साफ लेटर जो मैं बात बोल रहा हूँ वो खुद इनका दिल्ली वक्फ बोर्ड बोल रहा है।
दिल्ली वक्फ बोर्ड के द्वारा ये जो लेटर लिखा गया है इस पर साफ तौर पर कहा गया है कि जो इंक्रोचमेंट है, जो इंक्रोचर्स हैं उनको और लैंड ग्रैबर्स हैं उनसे दोबारा ये लैंड लेकर पब्लिक यूज़ के लिए उस तरीके के लैंड का प्रयोग किया जाए।
इससे बड़ा जो मैं बोल रहा हूँ वो बात खुद वक्फ बोर्ड बोल रहा है।
तो कहीं ना कहीं वक्फ बोर्ड के द्वारा भी तहसीलदार को ये चीज़ें कही गई हैं। तो तमाम जो चीज़ें हैं वो हम ये कह सकते हैं कि एक तरीके से वो एक अलग पहलू है कि ये मामला कहीं ना कहीं धर्म के साथ जुड़ा हुआ है, मगर हम इसको धार्मिक तौर पर ना देखकर एक तरीके से ये देख सकते हैं कि किस तरीके से जो डीडीए की लैंड है वो पहले से जो लैंड किसी काम के लिए अलॉट है उसका यूज़ ना कर कर उस पर कब्जा कर कर दूसरी जगह पर एक नई लैंड अपनी तरफ से अलॉट कराने की कोशिश की जा रही है, अपनी तरफ से उस तरह की चीज़ों को करने की कोशिश की जा रही है। स्थानीय जो नेता हैं वो अपनी तरफ से आवाज़ उठा रहे हैं। देखना ये है कि आखिर किस तरीके की जो जांच है, इन्होंने कहा कि डीडीए से भी इन्होंने एक जांच की मांग की है, तो डीडीए इस मामले में किस तरह की जांच करता है ये भी देखने वाली बात है।